किसी एक प्रोजेक्ट के शुरू होने से कैसे इज अब डूइंग बिजनेस भी बढ़ती है और साथ साथ इज अब लिविंग भी कैसे बढ़ती है इसका ये उत्तम उदारण है अभी मुझे जिन चार-पांच भाई भेहनों से बात करने का मोका मिला और वो अपने अनुभव को जिस प्रकार से बयाँ करते थे चाहे वो तीर सी आत्रा की कलपना हो चाहे वहिकल को कम से कम नुक्सान होने की चर्चा हो चाहे समय बचाने की चर्चा हो चाहे खेती में जो उत्पादन होता है उसकी बरबादी को बचाने का विश्य हो फ्रेज फ्रूट वेजी वेटेबल सुर्च जैसे मार्केट तक पहुंचाने का इतने बढ़िया तरीके से सभी साथ्यों ने एक प्रकार से इसके जितने आयाम है उसको हमारे सामने प्रस्तूत किया और उसके कारण व्यापार में जो सुवीदा बढ़ेगी बहुत सारी स्पीड बढ़ जाएगी मैं समझता हूँ कि एक बहुत ही खुशी का माहूल है व्यापारी कारोबारी हो कर्मचारी हो सरमीग हो किसान हो स्टूडेंस हो हर किसी को इस बहत्रीन कनेक्टिविटे का लाब होने वाला है जब अपनों के बीच जब अपनों के बीच की दुनिया कम होती है तो मन को भी बहुत संतोष मिलता है आज एक तज़स से गुजरात के लोगों को दिपावली के त्योहार का ये बहुत बड़ा उपहार भी मिल रहा है खुशी के इस अवसर पर उपस्तित गुजरात के मुख्यमंत्री स्रीमान वीजय रुपानी जी केंद्र सरकार में मेरे मंत्री मंडल के साथी भाय मन्सुख भाय मांडविया जी भारतिय जनता पार्टी के गुजरात प्रदेश के अध्यक्ष और सामसद में मेरे साथी त्रिमान सियार पाटिल जी गुजरात सरकार के सभी मंत्री गण, सामसद गण, विधायक गण, अन्य सभी जन प्रतिनिधी और अलग-अलग स्थान पर विशाल संग्या में इकटे हुए मेरे प्यारे भाईयों और बहनों आज गोगा और हजीरा के बीच रोपैक सेवा सुरू होने से सवराष्ण और दक्षिन गुजरात दोनों ही छेत्रों के लोगों का बरसों का सपना पूरा हुआ है बरसों का इंतजार समाप्त हुआ है हजीरा में आज नए टर्मिनल का भी लोकारपन किया गया है बावनगर और सूरत के बीच सापित हुए इस नए समुद्री संकर्प संपर्क के लिए आप सभी को बहुत बहुत बधाई अनेक अनेक शुबकावनाई साथियों इस सेवा से गोगा और हजीरा के बीच अभी जो सडक की दुरी पोने 400 किलोमेटर की है वो समंदर के रास्ते तरफ 90 किलोमेटर रह जाएगी यानि जिस दुरी को कवर करें मैं 10 से 12 घंटे का समय लगता था अब उस सफर मैं सिरफ तीन चार घंटे ही लगा करेंगे ये समय तो बचाएगा ही आपका खर्च भी कम होगा इसके अलावा सडक से जो ट्राफिक कम होगा वो प्रदूशन कम करने में भी मदद करेगा जेसा यहां भी बताया गया साल भर में यह अकड़ा आपने आप में बहुत बड़ा अकड़ा है साल भर में करीब 80,000 यात्री यहने 80,000 यात्री गाडियां कार करीब करीब 30,000 ट्रक इस नई सेवा का लाब ले सकेंगे सोचिए कितना जादा पैट्रोल डीजल की भी बचत होगी साथियों सबसे बड़ी बात यह है कि गुजरात के एक बड़े व्यापारिक सेंटर के साथ सवराश्ट्र की यह कनेक्टिविटी इस ख्षेत्र के जीवन को बदलने वाली है अब सवराश्ट के किसानों और परसुपालकों को फल, सबजी और दूद सूरत पहुचाने में ज़्यादा आसानी होगी सडक के रास्ते पहले फल, सबजी, दूद जैसी चीजें इतना लंबा समय होने के कारण और ट्रक के अंदर उठा पटक रहती है तो काफी कुछ नुक्षान भी होता है खास करके सबजी को फलों को काफी नुक्षान भी होता है यह सब बंद हो जाएगा अब समंदर के रास्ते पशुपालकों और किसानों के उत्पार और तेजी से जादा सुरक्षित तरीके से बाजार तक कहुच पाएंगे इसी तरह सूरत में व्यापार कारोबार करने वाले साथियों और स्रमिक साथियों के लिए भी आना जाना और ट्रांस्पोर्रेशन बहुत आसान और सस्ता हो जाएगा साथियों गुजरात में रोपैक्स फेरी सेवा ऐसी सुभीधाओं का विकास करने में बहुत लोगों का श्रम लगा है यह ऐसे आसानी से नहीं हुआ है इसको करने में कई कठीर यहां आई रास्ते में कई चुनोतिया आई इन प्रोजेक्ट के साथ मैं बहुत पहले से जुड़ा हुआ हूँ और उसके कारण मुझे उन सभी समस्याओं की बहुत जानकारिया है कैसी कैसी मुसीबतों से रास्ते निकालने पड़ते थे कभी कभी तो लगता रधाब यह कर पाएंगे नहीं कर पाएंगे क्योंकि हम लोगों के लिए नया अनुभवता गुजरात में तो और मैंने इन सारी चीजों को देखाए हैं और इसलिए इसके लिए जो मेहनत की है वे सभी अभिनदन के अधिकारी हैं उन तमाम एंजीनियर्स का स्रमिकों का मैं आज विशेश रुप से आभार व्यक्त करता हूँ जो हिम्मत के साथ डटे रहें और आज इस सपने को साकार करके दिखा दे रहें आज वो परिश्रम वो हिम्मत लाखों गुजरातियों के लिए नई सुविधा लेकर आई हैं नए अवसर लेकर करके आई हैं साथियों गुजरात के पास समुद्री व्यापार कारोबार की एक समुरुद्ध गिरासत रही है अभी मन्सुख भाई सेंकड़ों हजारों साल की तवारिक बता रहे थे कि कैसे कैसे हम समुद्री व्यापार से जुड़े हुए थे गुजरात ने जिस तरह बीते दो दश्वकों में अपने समुद्री सामर्थ को समझते हुए पॉर्ट लेड डेवलेप्मेंट को पात्विकता दी है वो हर गुजरात के लिए गवरों का विश्या है इस दोरान गुजरात के कोस्टल इलाकों में इन्फास्रक्चर और डेवलेप्मेंट के दूसरे प्रोजेक्टों पर विशेष ज्यान दिया है राज्य में शिप बिल्डिंग पॉलिशी बनाना हो शिप बिल्डिंग पार्क बनाना हो या स्पेशलाइज टर्मिनल का निर्मान हर इन्फास्रक्चर को प्रात्विकता दी गई है जैसे दहज में सॉलीड कार्गो, केमिकल और एलेंजी टर्मिनल और मुद्रा में कोल टर्मिनल इसके साथ ही बेसल ट्राफिक मैनेजमेंट सिस्ट्रीम और ग्राउन ब्रेकिंग कनेक्टमीटी प्रोजेक्ट को भी हमने पूरी तरह बढ़ावा दिया है ऐसे ही प्रयासों से गुजरात के पौर्ट सेक्टर को नई दिशा मिली है साथियों सिर्फ पौर्ट में फीजिकल इंफरस्ट्रेक्टर का निर्मानी नहीं बलकि उन पौर्ट के आसपात रहने वाले साथियों का जीवन भी आसान हो इसके लिए भी काम किया गया है कोस्टल एरिया का पूरा इको सिस्टिम ही आदुनिक हो उस पर हमने अपना ध्यान के इंद्रित किया है चाहे वो सागर खेडू जैसे हमारी मिशन मोड योजना हो या फिर सिपिंग इंडस्ट्री के स्थानी युवाओं का स्किल डवलप्मेंट करके उने रोजगार देना हो गुजरात में पौर्ट लेट डवलप्मेंट का दायरा बहुत बड़ा रहा है सरकार ने कोस्टल एरिया में हर प्रकार की बुनियादी सुविधाओं का विकास सुनिश्चित किया है साथियो ऐसे ही प्रयाशों का परिणाम है कि गुजरात आज एक प्रकार से भारत के समुद्री द्वार के रुप में स्थापिद हुआ है गेट्वे बन रहा है गेट्वे अप्रस्परिटी बीते दो दसकों में पारमपारीक बंदर गहाप संचालन से लेक निकल कर एकी कृत कॉम्प्रिहेंसिव का एक अनूठा मोडेल गुजरात में लागू किया गया है कि मोडेल आज एक बेंचमार के रूप में विक्सित हुआ है आज मुद्रा भारत का सबसे बड़ा बहु देशिय बंदरगा और सिक का सबसे बड़ा बंदी बंदरगा है इनी प्रयासों का नतीजा है कि गुजरात के बंदरगा देश के प्रमूख समुद्री केंद्रों के रूप में उभरे है पिछले वर्ष देश के कुल समुद्री व्यापार में से 40% से ज़्यादा की हिस्सेदारी गुजरात के बंदरगाहों के रही है यह शायद गुजरात के लोगों को भी आज मैं पहली बार बता रहा हूं साथियों आज गुजरात में समुद्री काड़ोबार से उससे जुड़े इंफासरक्टर को और कैपेसिटी बिलिंग पर तेजी से काम चल रहा है जैसे गुजरात मेरिटाइम कलस्टर, गुजरात समुद्री विश्वविदायले मेरिटाइम उनिवर्सिटी, भावनगर में दुनिया का पहला CNG टर्मिलर, ऐसी अनेग शुविदायें गुजरात में तयार हो रही है गिप सिटी में बनने वाला गुजरात मेरिटाइम कलस्टर, बंदर गाहों से लेकर सी बेज लॉजिस्टिक को एड्रेस करने वाला एक समर्पित तंत्र होगा ये कलस्टर एक प्रकार से सरकार, उद्योग और सिक्ष्ण समस्तानों के बीच के सहयोग को बल देगा इस से इस सेक्टर में वैल्यू एडिशन में भी बहुत बदी मदद मिलेगी साथियों, बीते वर्षों में दहेज में भारत का पहला रासायनिक टर्मिनल बना पहला LNG टर्मिनल बना, अब भावनगर पोड पर दुनिया का पहला CNG टर्मिनल सापिर होने जा रहा है CNG टर्मिनल के अलावा भावनगर बन्दरगा पर रोरो टर्मिनल, लिक्विड कार्गो टर्मिनल और कंटेनर टर्मिनल जैसी सुविधाय भी तैयार की जा रही है इन नए टर्मिनलों के जूनने से भावनगर बन्दरगा के एक समता कई गुणा बढ़ जाएगी सातियों सरकार का प्रयास गोगा दहेच के बीच फेरीवी सर्विस को भी जल्द से फिर सुरू करने का है इस प्रोजेक के सामने प्रकृती से जुड़ी अनेक चुनोतियां सामने आके खड़ी हुई है उन्हें आधुनिक टेक्नलोलोजी के मादम से दूर करने का प्रयास किया जा रहा है मुझे उमीद है गोगा और दहेच के लोग जल्द ही इस सुविदा का लाब फिर ले पाएंगे साथियों समुद्री व्यापार कारोबार के लिए एक्सपर्ट तयार हो एक ट्रेंड मेंट पावर हो इसके लिए गुजरात में मेरिटाइम युनिवर्सिटी बहुत बड़ा सेंटर है इस सेक्टर से जुड़ी आवशक्ताओं के लिए प्रोफेशनल एजुकेशन देने वाला इदेश का पहला संस्तान है आज यहां समुद्री कानून और अंतराष्टिय व्यापार कानूनी की पढ़ाई से लेकर मेरिटाइम मेनेजमेंट, सीपिंग, लॉजिस्टिक उसमें भी MBA तक की सुविदा मौजूद है यूनिवर्सिटि के अलावा लोथल में जिसका आभी मन्सुक बैने थोड़ा उलेक किया था लोथल में देश की समुद्री विरासत को संजोने वाला पहला नेशनल मूजियम बनाने की दिशा में भी काम चल रहा है साथियों आज की रोपैक्स फेरी सेवा हो या फिर कुछ दिन पहले शुरू की हुई सीप्लेन जैसी सुविदा इससे बोर्टर रिसोर्सिज बेज एकोनॉमी को बहुत गती मिल रही है और आप देखिए जल, थल, नब तीनों में इन दिनों गुजरात ने बहुत बड़ा जंप लगाया है कुछ दिन पहले मुझे मोका मिला गिरनार में रौफ़े के लोकारपन का वो टूरिजम को भी बल देगा, यातियों को सुविदा बढ़ाएगा और नब में जाने का एक नया रास्ता देगा उसके बाद मुझे सी प्लेन का मोका मिला, एक जगा एक से पानी से उड़ना, दूसरी जगा पे पानी में उतरना और आज समंदर के अंदर पानी के माध्यम से प्रवास करना, यानि एक साथ कितनी पकार की गती बढ़ने वाली हैं, इसका आप भली भातियंदार लगा सकते हैं साथियों, जब समंदर की बात आती है, पानी की बात आती है, तो इसका विस्तार मचली से जुड़े व्यापार कारोबार से लेकर, सी भीड की खेती से लेकर, वोटर, ट्रांस्पोर्ट और टूरिजम तक है, बीते वर्षों में, देश में, ब्ल्यू एकोनामी को ससकत करने के लिए भी गंभीर प्रयास किये गए हैं, पहले ओसन एकोनामी की बात होती थी, और आज हम ब्ल्यू एकोनामी की भी बात कर रहे हैं, साथियों, समुद्री किनारे के पूरे एक्के सिस्टिम को और मचवारे साथियों की मदद के लिए भी बीते वर्षों में अनेक योजनाये बनाई गई हैं, चाहे आधुनिक ट्रॉलर्स के लिए मचवारों को आर्थिक मदद हो, या फिर मौसम और समुद्री रास्तों की सही जानकारी देने वाली नेविगेशन सिस्टिम हो, मचवारों की सुरक्षा और समुरुद्धी यह हमारी प्राफ्विक्ता है, हाल में मचली से जुड़े व्यापार को बढ़ावा देने के लिए, प्रधान मंत्री मच्य संपदा योजनाभी शुरू की गई है, इसके तहट आने वाले वर्षों में फिसरीज से जुड़े एक इन्फास्रक्षर पर बीस हजार करोड रूपिय खर्च की जाएगे, इसका बहुत बड़ा लाप गुजरात के लाखो मच्वारे परिवारों को होगा, देश की ब्ल्यू एकोनामी को होगा, साथियों, आज देश भर की समुद्री सिमा में पॉट्स की केपेसिटी को भी बढ़ाये जा रहा है, और नए पॉट्स का भी निर्मान तेजी से चल रहा है, देश के पास करीब 21,000 किलोमेटर का जो जलमार्ग है, वो देश के विकास में अधिक से अधिक कैसे काम आए, इसके लिए प्रयास किये जा रहा है, सागर माला प्रोजेक्ट के तहट आज देश भर में पान सो से जादा प्रोजेक्ट पर काम चल रहा है, लाखों करोड रुपिय के इन प्रोजेक्ट में से अनेक पूरे भी हो चुके हैं, साथ क्यों समूद्री जलमार्ग हो या फिर नदी जलमार्ग, भारत के पास संसाधन भी रहे हैं और एस्पर्टाइज की भी कोई कमी नहीं रही है, ये भी तय हैं कि जलमार्ग से होने वाला ट्रांस्पोर्टेशन, सड़क और रेलमार्ग से कई गुना सस्ता पड़ता है, और परियावरण को भी कम से कम नुक्सान होता है, फिर भी इस दिशा में एक होलिस्टिक अप्रोच के साथ, 2014 के बाद ही काम हो पाया है, ये नदिया, ये समंदर, ये मोधी प्रधान मंत्र बनने के बाद नहीं आया है, ये था, लेकिन वो द्रश्टी नहीं थी, जो 2014 के बाद आज देश अनुभव कर रहा है, आज देश भर की नदियों में, जो इन्लेंड वाटर बेज पर काम चल रहा है, उससे कई लेंड लॉक राज्यों को समंदर से जोड़ा जा रहा है, आज बंगाल की खाडी में, हिंद माचागर में, अपनी ख्षमताओं को हम अभूत पुर्वर रूप से विख्षित कर रहे हैं, देश का समुद्री हिस्सा, आत्म निर्भर भारत का एक एहम हिस्सा बनकर उपरे, इसके लिए निरंतर काम चल रहा है, सरकार के इन प्रयासों को गती देने के लिए एक और बड़ा कदम उठाये जा रहा है, अब मिनिस्ट्री अफ शिपिंग का भी नाम बदला जा रहा है, अब यह मंत्रा रहे मिनिस्ट्री अफ पोर्ट्स, शिपिंग एंड वाटर बेज के नाम से जाना जाएगा, उसका विस्तार किया जा रहा है, विक्षित अर्थिववस्ताओं में जादातर जगों पर शिपिंग मंत्रा लए ही पोर्ट्स और वाटर बेज का भी दाईत्व संबालता है, भारत में शिपिंग मंत्रा लए ही पोर्ट्स और वाटर बेज से जुड़ी काफी कारियों को करता रहा है, अम नाम में अधिक्स पस्ठता आने से काम में भी अधिक्स पस्ठता आ जाएगी, साथियों, आत्म निर्भर भारत में ब्ल्यू एकोनामी की हिस्सेदारी को मजबूत करने के लिए समूत्र से जुड़े लॉजिस्टिक्स को मजबूत करना बहुत जरूरत है, यह इसलिए जरूरी है, क्योंकि हमारी अर्थे ववस्ता पर लॉजिस्टिक्स पर होने वाले खर्च का प्रभाव ज़्यादा है, यानि सामान को देश के एक हिस्से से दूसरे हिस्से में ले जाने पर, दूसरे देशों की अपेक्शन हमारे देश में आज भी खर्च ज़्यादा होता है, बोर्टर टांस्पोर्ट से कॉस्ट अब लोजिस्टिक्स उसको बहुत कम किया जा सकता है, इसलिए हमारा फोकस एक ऐसे एकोसिस्टिम को बनाने का है, जहां कारगो की सिंब्लेस मुमेंट सुनिश्चित हो सके है, आज एक बहतरीन इन्फर सक्टर के साथ साथ, बहतर मेरिटाइम लोजिस्टिक्स के लिए, सिंगल विंडो सिस्टिम पर भी, हम काम करने के लिए आगे बढ़ रहे हैं, उसकी तैयारिया चल रही है, अब देश, मल्टी मोडल कनेक्टिविटी के दिशा में, एक बहुती होलिस्टिक व्यू के साथ, और दिर्ग कालिन सोच के साथ, आगे बढ़ रहा है, कोशिज यह हैं कि रोड, रेल, एर और स्टिपिंग जैसे इन्फर सेकर की, आपस में कनेक्टिविटी भी बहतर हो, और उसमें जो साइलोज आते हैं, उनको भी दूर किया जा सके, देश में मल्टी मोडल लोजिस्टिक पार्स का निर्मान भी किया जा रहा है, और देश के भीतर ही नहीं, बलकि अपनी पडोजी देशों के साथ भी, मल्टी मोडल कनेक्टिविटी के विकास के लिए, मिलकर काम हो रहा है, मुझे विश्वात है, कि इन तमाम प्रयासों से, हम अपनी लोजिस्टिक कौस को बहुत कम कर पाने में सफर हो जाएंगे, लोजिस्टिक की कीमत को काबू में रखने के लिए हो, जो प्रयात्न हो रहे हैं, इनी प्रयासों से अर्थ ववस्ता को भी नई गति मिलेगी, साथियों, त्योहारों के इस समय में खरीदारी भी खुब हो रही है, इस खरीदारी के समय मैं जरा सूरत के लोगों से थोड़ा आगर करूँगा, क्योंकि उनको तो दुनिया में जाना आने का बड़ा रूटीन होता है, मैं इस खरीदारी के समय, वोकल फॉर लोकल, ये वोकल फॉर लोकल का मंत्र भूलना नहीं है, वोकल फॉर लोकल और मैंने देखा हैं लोकों को लगता है, कि दिये खरीड लिए तो मतलब हम आत्मिंजर पर जी नहीं हर चीज में ज्ञान देना है वरना इन दिनों सरफ दिये कोई अर भें हम भारत का दिया लेंगे अच्छी बात है लेकिन आप अगर खुद देखोगे अपने शरीर पे अपने घर में इतनी चीजे बहार की होगी ज हमारे छोटे छोटे लोग बनाते हैं हम उनको क्यों अफसर्व न दे देश को आगे बढ़ाना है ने दोस्तों तो उसके लिए हमारे इन छोटे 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 लोगों को छोटे छोटे वापारियों को छोटे छोटे खारीगारों को छोटे छोटे कलाकारों को गाउं की हम ने बनाया हमारी जीलिय के लोगों ने बनाया हमारे देश के लोगों न बनाया धेकिया आपका भी सिना चौड़ा हो जाएगा दिवाले को मनाने का बजा और आएजा इसलिए इन भो कल फोर लोकल वो कल यम आ अप्डिकोक कोई कमप्रोमाईज नहीं करेगे देश आजादी के 15 साल मनाने वाला है, तब तक ये मंत्र हमारे जीवन का मंत्र बना जाया है, हमारे परिवार का मंत्र बन जाया है, हमारे घर के हर व्यक्ति के बने ये भाव पैदा हो, इस पर हमारा बल होना चाहिए, और इसलिए ये दिवाली ये दिवाली local for local का एक turning point बन मैं मेरे गुजरात के भाईयों बेहनों से जरा हक से भी मांग सकता हूँ और मुझे पता है कि आप कभी निराश नहीं करोगे अब ननलाल भी बता रहे थे न कि आपने बहुत पहले मुझे कहा था मैंने इसको लागू किया देखिए मुझे कितरा संतोças हुआ कि कभी ननलाल जी को एक बात बताई होगी जो उन्होंने सुनी होगी उन्होंने आज इसको लागू कर दिया आप भी सब मेरे लिए तो हर कोई ननलाल है आईए हम मेहनत करें मेरे देश के गरीबों के लिए कुछ करें दिवाली मनाएं उनके घर में भी दिवाली मनें दिया जलाएं गरीब के घर में भी दिया जलाएं भोकल फर लोकल के मंत्र को और आगे बढ़ाएं मुझे भी स्वा आपकी रक्षा भोवी देश की ही रक्षा है। पूरे देश के सभी नाकरिक भाहियों भानों को मैं आने वाली दिनों में धंत रस हो, दिपावली हो, गुजरात के लिए यह नया वर्ष आएगा। हर बात के लिए हर तोहार के लिए बहुत बहुत शुब कामनाई देता हूँ बहुत बहुत धन्यवाद